हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपने next question, question number thirty five के साथ। Pankaj, Naresh and Saurabh are partner sharing profit in the ratio three ratio two ratio one. On first April two thousand twenty one Naresh retired and on that date balance sheet of the firm was as follows. तो यहाँ पर हमारे पास एक बैलेंस शीट गिवन है। आपको क्या याद रखना है, वो सारे आइटम्स जिसको हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है, जिसमें सबसे ऊपर ऊपर हमें नजर आ गया है बेटा एक जनरल रिजर्व। इसके अलावा आपके पास कोई भी ऐसा आइटम नहीं है जो पार्टनर से रिलेटेड हो, इसमें डिस्ट्रीब्यूशन हो। तो एक जनरल रिजर्व है जिसको हमें डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। कुछ एडजस्टमेंट्स दे रखी हैं जिसमें हमें बोला है premises have appreciated by twenty percent, तो यहाँ पर एक एसेट में इंक्रीज हुआ है, यानी रिवैल्यूएशन अकाउंट की बात हो रही है। स्टॉक डेप्रिसिएशन हो रहा है, provision for doubtful debt को बनाना है। यहाँ पर एक और नया प्रोविजन हमें बनाना है, provision for legal damages is to be made for twelve hundred and furniture को भी हमें यहाँ पर फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की वैल्यू पर लेकर के आना। तो ये सब कुछ हमारा रिवैल्यूएशन से रिलेटेड इन डिटेल्स हैं बेटा। उसके बाद हमारी जो गुडविल वैल्यू होकर के आई है वो फोर्टी टू थाउजेंड रुपीज़ की आई है। Twenty six thousand from Naresh capital account to be transfer to his loan account and the balance be paid through bank. तो यहाँ पर आपका जब नरेश जो रिटायर होने वाला है, तो नरेश तो नरेश के रिटायरमेंट पे उसके जो कैपिटल अकाउंट का बैलेंस बनेगा, फाइनल बैलेंस जो बनेगा, उसमें से ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ तो हम उसके लोन अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे और बाकी का जो अमाउंट बचता है तो वो हम उसको बैंक अकाउंट से पे कर देंगे। और अगर हमें ज़रूरत पड़ती है इसको देने के लिए पैसा और हमारे बैंक में अगर पैसा नहीं होता तो हम उसके लिए लोन ले लेंगे बैंक से। तो ये बात हमें बोली है, अगर हमें रिक्वायर्ड होता है, अगर नेसेसरी होता है तो हम लोग बैंक से एक लोन ले सकते हैं। किस काम के लिए? नरेश का अमाउंट पे करने के लिए। ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड से ऊपर जितना भी अमाउंट होगा वो हमें बैंक से पे करना है और अगर बैंक में पैसे कम होंगे तो हम लोग बैंक से एक लोन ले लेंगे, राइट। चलिए आगे देखते हैं क्या बोला है। New profit sharing ratio of Pankaj and Saurabh is decided. तो यहाँ पर एक नया प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो पंकज और सौरभ जो रिमेनिंग पार्टनर है उनका दे दिया five ratio one. Give the necessary ledger accounts and balance sheet of the firm after Naresh retirement. तो चलिए यहाँ पर अब हमें इसके लेजर अकाउंट्स बनाने के लिए बोला है बेटा। तो चलिए, बहुत ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है बेटा, लेकिन इस क्वेश्चन को हम स्टार्ट करें इससे पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन आपके लिए।
स्टूडेंट्स, अनअकैडमी आपके लिए लाया है सुपर कमांडोज। जी हाँ, ये एक ऐसा बैच है जो कि आपको सीए फाउंडेशन की प्रिपरेशन कराएगा ताकि आप मई ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अटेम्प्ट को इजीली क्रैक कर सके। ये बैच जो एक प्लस बैच है स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी नाइन्थ दिसंबर से बेटा। ये एक कंप्रीहेंसिव बैच होगा जिसमें आपको इंडिया के टॉप एडुकेटर्स मेंटर करने वाले हैं, आपको सीए फाउंडेशन की प्रिपरेशन कराने वाले हैं। इस सब्सक्रिप्शन में आपको लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस तो मिल ही रही हैं, साथ साथ आपको यहाँ पर रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिल रहे हैं जो कि अनलिमिटेड वॉच टाइम के साथ होंगे आपके पास। इस सब्सक्रिप्शन में आप सभी एडुकेटर्स के नोट को भी एक्सेस कर पाएंगे। साथ ही साथ इसमें जो हर फोर्थ सेशन होगा वो एक डाउट सॉल्विंग सेशन होगा जो कि आपके कंसेप्ट को और ज्यादा स्ट्रॉन्ग करेगा और आपको एक कॉन्फिडेंस देगा। अपडेटेड स्टडी मटेरियल के साथ साथ बहुत सारे प्रैक्टिस मॉक टेस्ट पेपर्स भी आपको यहाँ पर मिलेंगे। यहाँ पर आपको ऑन the go notes भी मिलेंगे जो सीए फाउंडेशन के लिए हैं। उसमें चैप्टर वाइज नोट्स होंगे, कलरफुल नोट्स होंगे जिसमें एनिमेशन, चार्ट्स, हाईलाइटेड पोर्शंस मिलेंगे जो कि इंपॉर्टेंट पार्ट हो सकते हैं, समरी मिलेगी, प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेंगे, ये बहुत कुछ मिलने वाला है। इस प्लस सब्सक्रिप्शन को आप सिक्स मंथ्स, ट्वेल्व मंथ्स और ट्वेंटी फोर मंथ्स के ऑप्शन के हिसाब से ले सकते हैं जो कि बहुत ही रीजनेबल रेट्स पर आपको मिल रहा है। सीए फाउंडेशन के साथ साथ सीए इंटरमीडिएट को भी क्लब करके कॉम्बो सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं प्लस का। प्लस सब्सक्रिप्शन के अलावा आपके पास आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन और कॉम्बो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन का भी ऑप्शन होगा। तो चलिए अब तैयार हो जाइए और बूस्ट कर लीजिए अपनी प्रिपरेशन को जो कि सीए फाउंडेशन के एग्जाम के लिए होगी। अनअकैडमी के ऐप को डाउनलोड कर करके ये सब्सक्राइब कर सकते हैं और सब्सक्राइब करते समय आपको मेरा कोड जो कि नीरज दो हज़ार बाईस है और इस डिस्क्रिप्शन में भी उसकी डिटेल्स दे रखी है, उसे यूज करते हैं तो आपको टेन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट मिलता है बेटा। आगे कंटिन्यू करते हैं हम लोग अपने क्वेश्चन के साथ।
तो चलिए बेटा इस क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं हम इसके लेजर्स के साथ। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बनाएंगे एक रिवैल्यूएशन अकाउंट, क्योंकि आपने जो इसकी एडजस्टमेंट पढ़ी है उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो रिवैल्यूएशन के अंदर आने वाली हैं। तो सबसे पहले हम लोग उसका एक रिवैल्यूएशन अकाउंट प्रिपेयर कर लेते हैं। तो ये होगा हमारे इस क्वेश्चन के आंसर का फर्स्ट पार्ट, जिसमें एक लेजर हमें यहाँ पर रिवैल्यूएशन अकाउंट के नाम पर बनाना होगा। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर क्वेश्चन में क्या क्या हमारे पास दिया है रिवैल्यूएशन से रिलेटेड। तो सबसे पहले अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो premises have appreciated by twenty percent. तो प्रीमिसेस को आपको बीस परसेंट बढ़ाना है, तो बीस परसेंट अगर आप एट्टी थाउजेंड रुपीज़ का निकालेंगे तो कितना बनेगा बेटा, सिक्सटीन थाउजेंड। तो यहाँ पर क्योंकि ये इंक्रीज हो रहा है तो इसका मतलब हमारा रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट है, तो यहाँ पर सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ हमारा प्रीमिसेस बढ़ जाएगा बेटा। तो यहाँ पर हमने प्रीमिसेस को बढ़ा दिया सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ से। तो रिवैल्यूएशन के नेक्स्ट पॉइंट में इसने हमें क्या बोला है कि स्टॉक को टेन परसेंट से आपको डेप्रीशिएट करना है। तो यहाँ पर अगर मैं देखूं तो स्टॉक हमारे पास नाइन थाउजेंड रुपीज़ का, जिसका आप टेन परसेंट निकालेंगे तो इसका वैल्यू आएगा नाइन हंड्रेड रुपीज़। तो नाइन हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पर हमारा डेप्रीशिएट होने की वजह से लॉस होने वाला है स्टॉक में। तो ये स्टॉक हमारा रिवैल्यूएशन अकाउंट के डेबिट साइड में हमने नाइन हंड्रेड रुपीज़ मेंशन कर दिया है। आगे आपको बोला है कि provision for doubtful debt was to be made five percent on debtors. अब provision for doubtful debt already हमारे पास बना हुआ है बेटा, लेकिन अगर आप इसको देखें तो ये सिक्स थाउजेंड रुपीज़ पर आपको फाइव परसेंट ही मेंटेन करना है, जबकि सिक्स थाउजेंड का फाइव परसेंट अगर आप निकालेंगे तो वो थ्री हंड्रेड रुपीज़ बनता है, और हमारे पास पहले से प्रोविजन कितना है फोर हंड्रेड, यानी हमारे पास कहीं ना कहीं ये एक्सेस प्रोविजन बना हुआ है। हमें इतने प्रोविजन की ज़रूरत नहीं है, हमें सिर्फ इसका फाइव परसेंट बनाना था जो कि थ्री हंड्रेड रुपीज़ बनता है। तो इसका मतलब यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ का प्रोविजन कम कर देंगे तो वो हमारा फ़ायदा है। जब भी हम लोग किसी डाउटफुल डेटर्स को, जब भी हमारे डाउटफुल डेटर्स कम हो रहे हैं तो ये हमारे लिए फ़ायदे की बात है। तो इसका मतलब हंड्रेड रुपीज़ हमारे रिवैल्यूएशन अकाउंट के क्रेडिट साइड पर आ जाएगा, किसके नाम पर, provision for doubtful debts के नाम पर। तो यहाँ पर आपका हंड्रेड रुपीज़ का यहाँ पर फ़ायदा हुआ है, इस वजह से हमने रिवैल्यूएशन अकाउंट को क्रेडिट कर दिया। आगे देखते हैं क्या बोला है, further provision for legal damages is to be made for twelve hundred. अब इसके बाद बोले कि एक और हमें प्रोविजन बनाना है लीगल डैमेजेस का जो कि बारह सौ रुपये का होगा। तो अगर आप यहाँ देखेंगे तो पहले से आपके पास एक प्रोविजन सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का है, इसके ऊपर एक और बारह सौ रुपये और ऐड हो जाएंगे इस प्रोविजन में। यानी ये एक लीगल डैमेजेस से रिलेटेड प्रोविजन है कि कल को अगर कोई लीगल हेजल्स आते हैं, कोई कोर्ट केस वगैरह हो जाता है, उस पर कोई खर्चा होता है, तो उसके लिए हम लोग एक तैयारी करके रखेंगे। तो ये बारह सौ रुपये एक और डाल देंगे हम अपनी लाइबिलिटी में, जो कि एक नुकसान वाली बात है, एक लॉस वाली बात है। क्योंकि एक लॉस वाली बात है इसलिए रिवैल्यूएशन अकाउंट को हमें डेबिट करना पड़ेगा ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ से, और यहां पर आ जाएगा provision for legal damages. Provision for legal damages के नाम पर हमने यहां पर ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ और रिकॉर्ड कर लिया रिवैल्यूएशन के डेबिट साइड पर। आगे देखते हैं आगे क्या बोला इसमें, Furniture to be brought up to forty five thousand. अब ये जो फर्नीचर है उसको फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ लेकर के जाना है, और अभी जो मेरी करंट वैल्यू है वो फोर्टी वन थाउजेंड है, यानी यहाँ पर फोर थाउजेंड रुपीज़ का इंक्रीज हो रहा है हमारे फर्नीचर में, जो कि एक फ़ायदे वाली बात है। तो फोर थाउजेंड रुपीज़ हमें यहाँ पर क्रेडिट साइड पर डालना है। तो जब जब हमारे एसेट्स बढ़ेंगे तब तब रिवैल्यूएशन अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा। तो यहाँ पर ये फर्नीचर बढ़ गया है हमारा, तो फर्नीचर अकाउंट से रिवैल्यूएशन अकाउंट चार हज़ार रुपये से क्रेडिट हो गया बेटा। चलिए, तो यहाँ पर हम लोगों ने ये सारी बातें समझ ली हैं। अगली एडजस्टमेंट देख लेते हैं। इसमें गुडविल की बात की गई है और उसके बाद और कोई भी ऐसी बात नहीं है जहाँ पर एसेट और लाइबिलिटी का रीअसेसमेंट या रिवैल्यूएशन हो रहा हो। तो इसका मतलब यहाँ पर हमारा रिवैल्यूएशन अकाउंट का काम खत्म हो गया बेटा। तो चलिए पहले इसको क्लोज कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर जब मैं इसको टोटल करूँगा तो ये हो जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड वन हंड्रेड। इसी तरह से आप इसको भी यहाँ पर लिखेंगे ट्वेंटी थाउजेंड वन हंड्रेड, और यहाँ पर जब इसका आप बैलेंसिंग करेंगे तो ये ट्वेंटी वन हंड्रेड रुपीज़ को जब आपने इसमें से लेस किया तो ये बच गया एटीन थाउजेंड रुपीज़। ये जो एटीन थाउजेंड रुपीज़ है ये क्या है हमारा, ये हमारा रिवैल्यूएशन का गेन है बेटा। और इस रिवैल्यूएशन के गेन को आप क्या करते हो, रिवैल्यूएशन के गेन को अपने सारे पार्टनर्स जिसमें Pankaj, Naresh और Saurabh, इन तीनों में ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा और इनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में होगा जो कि है three ratio two ratio one. तो three ratio two ratio one के हिसाब से जब मैं इसको बांटूंगा तो नाइन थाउजेंड रुपीज़ पंकज को मिलेगा बेटा, सिक्स थाउजेंड रुपीज़ नरेश को और थ्री थाउजेंड रुपीज़ Saurabh को मिलेगा। ये कैसे निकाला मैंने, इस एटीन थाउजेंड रुपीज़ को इनके रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। Eighteen thousand into three upon six जब आप करेंगे तो नाइन थाउजेंड आ जाएगा, eighteen thousand into two upon six करेंगे तो सिक्स आ जाएगा और eighteen thousand into one upon six करेंगे तो थ्री थाउजेंड रुपीज़ Saurabh के अकाउंट में आ जाएंगे, राइट। तो चलिए यहाँ पर हम लोगों ने इस बात को समझ लिया। आगे बढ़ते हैं, एक रिवैल्यूएशन अकाउंट हम लोग बना चुके हैं। अगला लेजर जो हम लोग बनाएंगे बेटा वो बनाएंगे इनकी कैपिटल अकाउंट्स का। तो अब इसके बाद हमारा कैप, देखो कभी भी अगर आपको ये बोल दे कि नेसेसरी लेजर्स बनाने हैं तो पहली बात तो ये ध्यान रखना कि रिवैल्यूएशन जरूर होगा उसके अंदर और एक कैपिटल अकाउंट जरूर होगा। इसके अलावा भी एक आध कोई अकाउंट हो सकता है जो कि नीड के ऊपर डिपेंड करेगा, जो कि डिपेंड करेगा कि हमारी एडजस्टमेंट्स क्या कहती हैं। तो चलिए यहाँ पर एक कैपिटल अकाउंट तो हमें बनाना ही पड़ेगा। तो चलिए कैपिटल अकाउंट का एक फॉर्मेट बना लेते हैं पहले। तो चलिए अब यहाँ पर सबसे पहले हम लोग इस कैपिटल अकाउंट में इनके बैलेंसेस को लेकर के आते हैं जो कि हमारे पास गिवन है बेटा। पंकज का जो बैलेंस गिवन है वो फोर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का गिवन है। चलिए यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं, पंकज का जो बैलेंस है वो है फोर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का बेटा, जो कि आपको शायद स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा। यहाँ पर ये रहा forty six thousand rupees. Thirty thousand rupees है नरेश का, थर्टी थाउजेंड रुपीज़, और ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ Saurabh का बैलेंस हमें यहाँ पर गिवन है। तो इस तरह से हम लोगों ने यहाँ पर इनके बैलेंसेस को ले लिया है और यहाँ पर हम लोग लिख देंगे balance brought down, balance brought down. चलिए, तो एक काम तो हमारा सबसे पहला ये होता है कि कभी भी हम कैपिटल अकाउंट बनाएंगे तो सबसे पहले हम उनके बैलेंसेस लेकर के आएंगे। अब यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो रिवैल्यूएशन का एक गेन हुआ है हमें, तो इस रिवैल्यूएशन की गेन को भी हम यहाँ पर इनका क्रेडिट कर देते हैं। तो यहाँ आ जाएगा रिवैल्यूएशन अकाउंट, और इस रिवैल्यूएशन अकाउंट से पंकज को मिल रहा है nine thousand rupees, six thousand rupees Naresh को और Saurabh को मिल रहा है थ्री थाउजेंड रुपीज़। तो ये भी हम लोगों ने रिकॉर्ड कर लिया है। चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट जरा एक बार देख लेते हैं बेटा। यहाँ पर अब आपके पास एक गुडविल की वैल्यू दे रखी है जो कि फोर्टी टू थाउजेंड रुपीज़ का। तो अब आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, आपको गुडविल का ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। और इस गुडविल के ट्रीटमेंट से पहले आपको क्या करना पड़ता है कि जो भी हमारे रिमेनिंग पार्टनर्स हैं उनको देखना पड़ेगा कि वो कितना कितना गेन कर रहे हैं, उसी हिसाब से वो कंपनसेट करेंगे रिटायरिंग पार्टनर को। तो उसके लिए हम एक छोटी सी वर्किंग कर लेते हैं जल्दी से। तो हमारे पास जो वर्किंग नोट में वो आ रहा है, हमें सबसे पहले क्या करना पड़ता है, हमें निकालना होता है उनका गेनिंग रेशो। तो गेनिंग रेशो की अगर मैं बात करूं तो दो पार्टनर्स हैं जिनको हमें यहाँ पर गेन निकालना है। एक तो है पंकज, तो पंकज का जो गेन होगा वो क्या होगा, न्यू माइनस ओल्ड। तो न्यू माइनस ओल्ड से हमारे पास गेन निकल के आएगा। पंकज का जो नया रेशो दे रखा है वो कितना दे रखा है हमें, अगर यहाँ पर देखेंगे आप पंकज का न्यू रेशो तो यहाँ पर हमारे पास एक एक एडजस्टमेंट में बताया हुआ है कि नया profit sharing ratio of Pankaj and Saurabh is decided to be five ratio one. तो यहाँ पर फाइव अपॉन सिक्स तो हो जाएगा पंकज का और वन अपॉन सिक्स होगा शेयर सौरभ का इन फ्यूचर। तो बस यही हमारे न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो को हम यहाँ पर मेंशन कर देंगे। तो फाइव अपॉन सिक्स माइनस में जो इसका एग्जिस्टिंग रेशियो था बेटा वो थ्री अपॉन सिक्स था, तो इसका मतलब टू अपॉन सिक्स तो इसका गेन हो जाएगा। इसी तरह से अब आप सौरभ का गेन अगर निकालेंगे तो सौरभ का जो नया रेशो है वो वन अपॉन सिक्स है, माइनस इसका ओल्ड रेशो भी वन अपॉन सिक्स था, इसका मतलब इसको कोई गेन नहीं हुआ बेटा, ना ही कोई सेक्रीफाइस हुआ है और ना ही कोई गेन हुआ। तो जितना भी गेन हुआ है वो सिर्फ एक ही पार्टनर यानी पंकज को हुआ है। तो जो भी कंपनसेशन करना है वो पंकज को करना पड़ेगा, नरेश को जो भी अमाउंट मिलना है वो मिलेगा। तो नरेश को अमाउंट देना कितना है तो वो भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो नरेश का जो शेयर बनने वाला है इन गुडविल वो कितना है पहले वो देख लेते हैं, क्योंकि गुडविल की जो वैल्यू हमारे पास गिवन है वो फोर्टी टू थाउजेंड रुपीज़ की गिवन है, जो क्वेश्चन ने हमें वैल्यूएशन करके दिया हुआ है। और इसको हम कैसे बांटेंगे, हम इसको नरेश के प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो जो कि है टू अपॉन सिक्स यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। और जब आप इसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो इसका जो अमाउंट आ जाएगा बेटा वो आ जाएगा ये सिक्स सेवन यानी फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ का। फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ का अमाउंट आपका नरेश को कंपनसेट करना बनता है। और ये कंपनसेशन कौन देगा बेटा, गेनिंग पार्टनर यानी पंकज को देना पड़ेगा, राइट। तो चलिए यहाँ पर हम लोगों ने एक बात समझ ली कि फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ पंकज अब नरेश को देने वाला है और इसी बात को हम लोग अब इनके कैपिटल अकाउंट में मेंशन कर देते हैं। तो यहाँ पर यहाँ पर नरेश को मिलने वाले हैं fourteen thousand rupees, fourteen thousand rupees, और ये कौन देने वाला है, यहाँ पर ये देने वाला है पंकज। तो पंकज के कैपिटल अकाउंट से फोर्टीन थाउजेंड रुपीज नरेश को मिल जाएंगे। और यहाँ पर यहाँ पर नरेश के कैपिटल अकाउंट की वजह से अब पंकज के फोर्टीन थाउजेंड रुपीज डेबिट हो जाएंगे, राइट। तो यहाँ पर हम लोगों ने ये वर्किंग करके देख ली। और क्या है देखें जरा इसके अलावा, तो एडजस्टमेंट की अगर मैं बात करूं तो सारी एडजस्टमेंट हम लोग यहाँ पर कर चुके हैं, यहाँ पर कुछ भी अब हम लोगों ने नहीं छोड़ा है। सिर्फ एक लास्ट में जो यहाँ पर ये जो पॉइंट है ये हमारा जब तक कैपिटल अकाउंट फाइनल नहीं होता तब तक हम लोग नहीं कर पाएंगे। और यहाँ पर बैलेंस शीट की अगर बात करें तो यहाँ पर एक जनरल रिजर्व है बेटा जिसको अब हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है और उसकी वैल्यू है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़। तो ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ का ये जो जनरल रिजर्व है वो तीनों पार्टनर्स में बट जाएगा और तीनों के तीनों पार्टनर्स के अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। तो यहाँ पर इसकी एक एंट्री भी कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये जो जनरल रिजर्व अकाउंट से इनको पैसा मिलने वाला है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ का, उस ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ में पंकज को उसके शेयर के हिसाब से मिलेगा, यानी ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ का थ्री अपॉन सिक्स यानी हाफ ऑफ the amount, यानी ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ का हाफ यानी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ तो पंकज को मिल जाएगा।
Two upon six of twelve thousand rupees मिल जाएगा बेटा नरेश, जिसका वैल्यू आ जाएगा फोर थाउजेंड रुपीज़, और टू थाउजेंड रुपीज़ Saurabh को यहाँ पर आप, आपको देना पड़ेगा। तो इस तरह से करके आपने ये ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ का जनरल रिजर्व इनके रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया बेटा, ठीक है। तो जो भी जनरल रिजर्व का अमाउंट था उनके रेशो में हमने इनको डिस्ट्रीब्यूट करके ये जनरल रिजर्व भी इनमें बांट दिया, खत्म हो गया बेटा। इसके अलावा अब हमारे पास कुछ नहीं बचा, तो इनके ये कैपिटल अकाउंट्स को अब हम लोग क्लोज कर सकते हैं। तो चलिए इनको टोटल कर लेते हैं पहले। तो यहाँ पर जब पंकज का टोटल आ रहा है वो आ रहा है सिक्सटी वन थाउजेंड रुपीज़ का, नरेश का जो टोटल आ रहा है वो आ रहा है फिफ्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ का, Saurabh का आ रहा है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़। और इसी तरह से यहाँ पर भी आपको यही सेम अमाउंट लिखना है, sixty one thousand, fifty four thousand, twenty five thousand. अब देखें जरा ध्यान से समझते हैं। अब यहाँ पर हमें एक बात क्या बोली गई है कि नरेश का जो अकाउंट है, जो नरेश का अकाउंट है उसमें हमें क्या बोला है, देखो एक लास्ट एडजस्टमेंट जो मैंने बोला था कि कैपिटल अकाउंट को फाइनल करते समय हमें करनी है कि twenty six thousand rupees from Naresh capital account be transfer to his loan account. तो छब्बीस हज़ार रुपये तो मुझे इसके लोन अकाउंट में ही ट्रांसफर करने हैं, तो चलो पहले वो कर देते हैं। तो यहाँ पर नरेश लोन अकाउंट में नरेश के ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ हमने यहाँ पर ट्रांसफ़र कर दिए। तो यहाँ देखो ये ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पर चले गए इसके पास, ठीक है। तो यहाँ पर आपने इसको लोन अकाउंट में डाल दिया। अब और कोई एडजस्टमेंट नहीं बचती बेटा। अब देखिए इसका जो बैलेंसेस करते हैं तो सबसे पहले नरेश को ही फाइनल कर लेते हैं। तो नरेश का जो ये बैलेंस बच रहा है वो ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज़ बच रहा है, जिसको हमें क्या करने के लिए बोला है क्वेश्चन ने, हमें बोला है कि जो भी बैलेंस बचेगा, balance to be paid through bank, हमें इसको बैंक से पे कर देना है, और अगर ज़रूरत पड़ेगी तो बैंक से हम लोग लोन ले लेंगे, ठीक है। ठीक है, समझ में आ गया आपको। तो पहले तो आप यहाँ पर इसको पे कर दो। तो यहाँ पर हमारा बैंक अकाउंट आ गया और हमने ये ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज़ इसको बैंक से पे करके इसका कैपिटल तो ख़त्म कर दिया। अब इसका कोई बैलेंस नहीं बचा, तो इसका कैपिटल तो हो गया बेटा क्लोज। अब हम लोग जरा पंकज के कैपिटल का बैलेंस निकाल लेते हैं। तो पंकज के जो कैपिटल का बैलेंस निकल गया sixty one thousand minus fourteen thousand, that is forty seven thousand. इसी तरह से Saurabh का तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ को डेबिट साइड में कुछ है ही नहीं, तो यहाँ पर आ गया इसका बैलेंस। तो ये हो गए इनके बैलेंस कैरिड डाउन। तो ये दोनों पार्टनर्स हमारे कंटिन्यू करेंगे इस बैलेंस के साथ, और नरेश के अकाउंट को हम लोगों ने सेटल कर दिया है नरेश के लोन अकाउंट में ट्वेंटी सिक्स डाल करके, और बाकी का ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज़ जो बचा था वो हमने इसके बैंक अकाउंट से पे कर दिया बेटा। खत्म हो गई बात, ये हो गया हमारा कैपिटल अकाउंट का काम खत्म। अब एक जो फाइनल हमें काम करना है, क्योंकि यहाँ पर आपको बैंक से लोन लेना पड़ा या नहीं लेना पड़ा हमें वो भी चेक करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको एक बैंक का अकाउंट बनाना पड़ेगा बेटा, उसके लिए आपको एक बैंक का अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो चलो बैंक का एक अकाउंट बना लेते हैं जल्दी से।
<clears throat> तो यहाँ पर जब आप बैंक अकाउंट बनाएंगे बेटा, तो बैंक अकाउंट एक एसेट अकाउंट है, तो इसका सबसे पहले हम लोग डेबिट साइड पर एक बैलेंस लेकर के आ जाते हैं। तो बैलेंस जो है हमारे पास दिया हुआ है वो कितना है देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ पर जो बैलेंस हमारे पास बैंक का दिया हुआ है वो दिया हुआ है सेवेंटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़। तो यहाँ पर सबसे पहले आपके पास एक बैलेंस आ गया बेटा, बैलेंस ब्रॉट डाउन आ गया सेवेंटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़। अब देखो क्या हुआ, अब देखो क्या हुआ यहाँ पर। अब आपने क्या किया, आपने नरेश की पेमेंट कर दी बेटा। यहाँ पर देखो आप, यहाँ पर आपने इस नरेश को twenty eight thousand rupees bank से पे किए हैं। तो अगर बैंक से पे किए हैं तो ये ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज़ आपके यहाँ पर क्रेडिट हो जाएंगे बैंक में। किसको चले गए, ये चले गए नरेश को। तो नरेश के कैपिटल अकाउंट में आपने इसको डाल दिया बेटा, ये काम खत्म हो गया। लेकिन क्या आपके पास इतना बैलेंस था? जी नहीं, हमारे पास बैलेंस तो सिर्फ सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड था और हमें कितने पे करने पड़ रहे हैं, ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज़। तो इस ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज़ को आपने कैसे पे किया, आपने जो बैलेंस अमाउंट था उसका एक लोन ले लिया बेटा। तो यहाँ पर बैलेंस कैसे पता चलेगा, तो आप इसकी बैलेंसिंग फिगर कर लो। तो यहाँ पर ट्वेंटी एट थाउजेंड और यहाँ पर ट्वेंटी एट थाउजेंड माइनस में seventy six hundred, that is twenty thousand four hundred. यानी ये जो बीस हज़ार चार सौ रुपये का बैलेंस इस तरफ आ रहा है ये हमारा एक लोन होगा। तो इसको हम लोग लिख देंगे बैंक लोन। तो ये हमारा एक बैंक लोन अकाउंट बन गया नया, और हमने बीस हज़ार चार सौ रुपये का बैंक से लोन ले लिया सो that हम लोग नरेश को इसका twenty eight thousand rupees pay कर सके। तो ये बात हमें इस क्वेश्चन में बोली गई थी, राइट। तो एक बार मैं आपसे फिर से चेक करा देता हूँ ये बात कहाँ पर बोली गई है। यहाँ देखो बेटा, यहाँ पर लास्ट में फिर से एक बार पढ़ो कि twenty six thousand from Naresh capital account to be transfer to his loan account and the balance to be paid through bank if required, necessary loan may be obtained from the bank. तो हमने यहाँ से बैंक से एक लोन ले लिया है बीस हज़ार चार सौ रुपये का, जो कि कम पड़ रहा था हमारे बैंक अकाउंट में नरेश को देने के लिए, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पर हमारे सारे नेसेसरी लेजर्स बन चुके हैं। फाइनली अब हमें एक बैलेंस शीट बनानी है और इस बैलेंस शीट को जल्दी जल्दी से हम लोग यहाँ पर अपडेट कर लेते हैं बेटा। तो चलिए अब बैलेंस शीट को एक बार जल्दी से देख लेते हैं। बैलेंस शीट में अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो सबसे पहले इसका जनरल रिजर्व दे रखा था जो कि ऑलरेडी डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है, ये खत्म हो चुका है, तो अब हमें इसको नहीं लेना है। नेक्स्ट है बेटा सन्ड्री क्रेडिटर्स जो कि फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के हैं। तो सबसे पहले हम लोग लाइबिलिटी साइड वाली चीज़ों को पूरा कर लेते हैं इसको यहाँ पर रख करके। तो यहाँ पर हमारे पास एक तो आ गया बेटा सन्ड्री क्रेडिटर्स। तो ये जितने भी सन्ड्री क्रेडिटर्स हैं इसमें कोई चेंज नहीं हुआ था, तो एज it is हमारे यहाँ पर ये फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के सन्ड्री क्रेडिटर्स यहाँ पर आ जाएंगे क्योंकि इसमें कोई चेंज नहीं है, कोई ऐसी एडजस्टमेंट नहीं थी। फिर उसके बाद आता है बिल्स पेबल जो कि ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ का है, तो यहाँ पर मेरा पास बिल्स पेबल भी कोई चेंज नहीं हुआ था इसमें, जो कि ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ का, तो एज it is हम लोग इसको यहाँ पर लिख देंगे।
नेक्स्ट है बेटा यहाँ पर आउटस्टैंडिंग सैलरी, इसमें भी कोई चेंज नहीं हुआ, तो ये ट्वेंटी टू हंड्रेड रुपीज़ की आउटस्टैंडिंग सैलरी भी एज it is यहाँ पर आ जाएगी, तो ट्वेंटी टू हंड्रेड रुपीज़ का यहाँ पर आउटस्टैंडिंग सैलरी आ गया। और फिर उसके बाद है हमारे पास provision for legal damages six thousand rupees, तो ये हो गया हमारे पास provision for legal damages. लेकिन यहाँ पर क्या हुआ था, यहाँ पर आपने लीगल डैमेजेस को इम्प्रूव किया था, इंक्रीज किया था बेटा, कितने से, ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ से। देखिए ना, आपने यहाँ पर रिवैल्यूएशन अकाउंट, जब भी आप बैलेंस शीट को बनाया करें तो एक बार इस रिवैल्यूएशन अकाउंट पर जरूर आया करें, यहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि किस किस एसेट या लाइबिलिटी में आपको चेंजेस करने हैं। तो एक तो आपका ये provision for legal damages बारह सौ रुपये आपने यहाँ पर नुकसान किया था अपना, यानी बढ़ाया था आपकी लाइबिलिटी को, तो सिक्स थाउजेंड पहले से था और अब ट्वेल्व हंड्रेड और बढ़ गया, तो यानी सेवेंटी टू हंड्रेड रुपीज़ का आपका अब लीगल डैमेजेस हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप यहाँ देखेंगे तो stock, premises, provision for doubtful debts और furniture, ये चार चीज़ें और हैं जिसको आपको देखना पड़ेगा अपनी बैलेंस शीट में लिखने से पहले। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। इसके बाद सीधा आ जाता है बेटा हमारे पास कैपिटल अकाउंट्स। अब सीधा सीधा कैपिटल अकाउंट आ गया, लेकिन कैपिटल अकाउंट को लिखने से पहले हमारी और भी कुछ लाइबिलिटीज बन रही थी, हम जरा उन लाइबिलिटीज की बात कर लेते हैं। देखिए जब हम लोगों ने ये कैपिटल अकाउंट बनाया था तो यहाँ पर हमारी एक नई लाइबिलिटी बन करके आई थी नरेश के लोन अकाउंट की, जो कि ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का है। तो सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पर इसका लोन अकाउंट डाल देंगे, तो नरेश का लोन अकाउंट आ गया हमारे पास, जिसकी वैल्यू कितनी है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ की। तो ये ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ हमारा बैलेंस शीट में अब यहाँ पर रिफ्लेक्ट करेगा। साथ ही साथ हमें नरेश को पे करने के लिए बैंक से भी एक लोन लेना पड़ा था, तो यानी ये बैंक लोन भी आ गया हमारे पास। तो यहाँ पर बैंक लोन अकाउंट भी आ गया, और जिसकी वैल्यू कितनी अभी अभी हम लोगों ने कैलकुलेट करी, twenty thousand four hundred rupees. तो ये बीस हज़ार चार सौ रुपये का लोन भी आपने अब लिया हुआ है, जो कि आपकी बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड पर रिफ्लेक्ट करना पड़ेगा। चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ पर हम लोगों ने सारी लाइबिलिटीज वाली बातें कर ली हैं, तो इसका मतलब अब हम सिर्फ यहाँ पर कैपिटल अकाउंट डालना बचा है। तो यहाँ पर कैपिटल अकाउंट जो हम लोगों ने ऑलरेडी फाइनल कर लिए हैं बेटा, तो उनको अब हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि इनके बैलेंसेस क्या हैं। तो यहाँ पर जो कैपिटल अकाउंट है उसमें पंकज का फोर्टी सेवन थाउजेंड और सौरभ का ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का बैलेंस है। तो यहाँ पर आ गया पंकज का जो बैलेंस आ रहा है वो आ रहा है फोर्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़, और इसी तरह से सौरभ का जो बैलेंस आ रहा है वो आ रहा है twenty five thousand rupees, twenty five thousand rupees. बस बेटा ये हो गया हमारा कैपिटल अकाउंट का इंफॉर्मेशन बैलेंस शीट में हमने डाल दिया है बेटा। और इसका जब मैं टोटल करूंगा तो ये टोटल कितना आ जाएगा, तो इसका टोटल आ जाएगा बेटा seventy two thousand rupees, seventy two thousand rupees खत्म हो गया। तो ये मेरा लाइबिलिटी साइड तो फाइनल हो गया। अब पहले जरा एसेट साइड को देख लेते हैं। अब देखें जरा एसेट साइड में हमारे पास क्या क्या गिवन है। तो यहाँ पर अगर आप एसेट साइड को यहाँ पर गौर करेंगे तो इस एसेट साइड में यहाँ पर हम लोग बैलेंस शीट में इसको मेंटेन करने वाले हैं। तो बैलेंस शीट को खोल लेते हैं। सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर बैंक है बेटा, और बैंक का ये जो बैलेंस है सेवेंटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का, ये हम ऑलरेडी कंज्यूम कर चुके थे। इसका मतलब अब हमारे बैंक में कोई बैलेंस नहीं है, हमने एक लोन ले लिया था बल्कि उस बैलेंस को पूरा करने के लिए, तो इसका मतलब बैंक तो अब खत्म हो गया। अगला है हमारे पास डेटर्स। डेटर्स अब जरा डेटर्स की अगर मैं बात करूँ तो डेटर्स यहाँ पे हमारे सिक्स थाउजेंड रुपीज़ के, इसमें तो कोई चेंज नहीं हुआ, लेकिन जो हमें यहाँ पर लेस करना होता है provision for doubtful debtors, इसमें चेंजेस हुए थे क्योंकि आपने इसको इसका फाइव परसेंट बनाया था अगर आपको याद होगा तो, तो आपने हंड्रेड रुपीज़ इसमें से कम करने थे, तो यानी ये जो बन गया है वो थ्री हंड्रेड रुपीज़ का बन गया था, जो कि आपने रिवैल्यूएशन अकाउंट में भी डाला हुआ है बेटा। तो इसका मतलब जो यहाँ पर अब वैल्यू आ जाएगी वो फिफ्टी सेवन हंड्रेड रुपीज़ का डेटर्स आपका यहाँ पर बैलेंस शीट में दिखाई देगा, राइट। उसके बाद है बेटा यहाँ पर स्टॉक। तो स्टॉक को भी आपने यहाँ पर देखा रिवैल्यूएट किया हुआ है बेटा। तो यहाँ पर देखेंगे अगर आप तो स्टॉक में नाइन हंड्रेड रुपीज़ आपको कम करना है क्योंकि यहाँ पर आपका लॉस हुआ था नाइन हंड्रेड रुपीज़ का, स्टॉक डिक्रीज हुआ था। तो इसका मतलब ये जो स्टॉक अब नाइन थाउजेंड रुपीज़ का था वो अब एट्टी वन हंड्रेड रुपीज़ का रह जाएगा, एट्टी वन हंड्रेड रुपीज़ का रह जाएगा। इसके अलावा अब हमारे पास क्या क्या गिवन है, इसके अलावा हमारे पास एक फर्नीचर और एक प्रेमिसेस गिवन है। फर्नीचर की वैल्यू गिवन है फोर्टी वन थाउजेंड रुपीज़, जबकि रिवैल्यूएशन में हमने फर्नीचर में फोर थाउजेंड रुपीज़ और इंक्रीज किए हुए हैं। यहाँ पर हमारा रिवैल्यूएशन क्रेडिट हुआ था यानी फ़ायदा हुआ था, तो इसका मतलब फर्नीचर अकाउंट में फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की वैल्यू यहाँ पर चली जाएगी। और लास्ट जो हमारे पास इसमें वैल्यू बच रही है बेटा वो बच रही है प्रेमिसेस की। तो यहाँ पर प्रेमिसेस प्रेमिसेस जो कि हमारे पास एट्टी थाउजेंड रुपीज़ का गिवन है, इसमें भी कुछ रिवैल्यूएशन हुआ था। तो प्रेमिसेस को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ से आपका प्रेमिसेस इंक्रीज हुआ था, तो eighty thousand plus sixteen thousand is ninety six thousand rupees का अब आपका फाइनली प्रेमिसेस की वैल्यू हो गई है रिवैल्यूएशन होने के बाद। खत्म बेटा। यहाँ पर हम लोगों ने अब एसेट साइड की भी सारी चीज़ों को ले लिया। अब जरा हम इसको टोटल कर लेते हैं और देखते हैं कि हमारा टोटल क्या आ रहा है बेटा यहाँ। तो ये हो गया एट हंड्रेड और ये हो गया थर्टीन फाइव and six four, यहाँ पर आ गया फिफ्टी, तो यहाँ पर आ गया बेटा one lakh fifty four thousand eight hundred rupees. इसी तरह से यहाँ पर भी अगर आप इसको टोटल करेंगे तो यहाँ पर भी आ जाएगा one lakh fifty four thousand eight hundred rupees. आप एक बार इसको चाहें तो अपने एंड पर भी चेक कर सकते हैं, राइट। तो चलिए यहाँ पर हम लोगों ने अपनी इस बैलेंस शीट को भी ख़त्म कर लिया है। I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। बस बेटा इसके अलावा भी इस क्वेश्चन में कुछ नहीं बचा, अगले क्वेश्चन को नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you very much.